तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का दिया हुआ एक बयान अब कैसे तमाम हिंदूवादी नेताओं ने पकड़ा है और उसके इर्द गिर्द उनकी सियासत घूम रही है, वो आप गिरिराज सिंह के इस बयान से भी समझ सकते हैं, उनकी इस यात्रा से भी समझ सकते हैं। विजय जी, समझना मुझे यह है कि ऐसी यात्राओं से बदलता क्या है, कोई प्रभाव पड़ता है क्या? क्या वाकई में ऐसी यात्रा निकलने से हिंदू एकजुट हो जाता है या ध्रुवीकरण भी हो पाता है?
नहीं, एक यात्रा से कोई भी कुछ हो जाता है, बदल जाता है, ऐसा तो होता नहीं है। लेकिन एक यात्रा जो है वो किसी चीज़ को, किसी विचार को शुरू करने के लिए, किसी विचार को जगाने के लिए एक ट्रिगर पॉइंट के तौर पे, चिंगारी के तौर पे काम में आ सकती है। और गिरिराज सिंह जी बहुत लंबे समय से हिंदू समाज को जगाने की कोशिश में अपने लगे हुए हैं अकेले। मुझे नहीं पता पार्टी का कितना सपोर्ट है, नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऑफिशियली तो भारतीय जनता पार्टी उनको सपोर्ट नहीं कर रही है। ये भारतीय जनता पार्टी की यात्रा तो नहीं है, लेकिन एक केंद्रीय मंत्री केवल एक समाज को संगठित करने की बात तो ठीक है, लेकिन दूसरे समाज के खिलाफ यदि उस यात्रा को देखा जाएगा तो थोड़ी सी मुश्किल होगी। और कोई हिंदू स्वाभिमान यात्रा निकाल रहे हैं तो क्या आपत्ति, कोई अपने समाज के लिए, स्वाभिमान के लिए, उसको जगाने के लिए भी निकाल रहा है, एकजुट करने के लिए भी निकाल रहा है, तो भी कोई परेशानी नहीं है। लेकिन उसके कोई रिपरकशंस तो नहीं होंगे, क्या कोई वहाँ पर माहौल ख़राब होगा या नहीं होगा। और दूसरी बात है, जो लव जिहाद, लैंड जिहाद, तमाम तरह की जिहाद की बात कर रहे हैं, तो गिरिराज सिंह जी तो मेरे ख्याल से पिछले चालीस साल से उसी इलाके में रह रहे हैं, और उसमें से पंद्रह साल से बीस साल से भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी जो नीतीश कुमार जी हैं वो सरकार में आते जाते रहे हैं। तो सवाल तो ये उनके साथ भी होना ही चाहिए था कि भाई ये सब हुआ क्यों आपके रहते हुए। आज जब वो जागे हैं तो उससे पहले बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, दस साल जो भी रहे हों, उसमें ये सब क्यों बदला?
हम्म।
उस समय गिरिराज सिंह जी, उनकी सरकार, उनकी पार्टी, उनके नेता क्या कर रहे थे? या केवल अब वो समझ रहे हैं कि वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी में सुशील मोदी जी एक ज़माने तक नेता होते थे, अब वो नेता नहीं रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी में एक लीडरशिप वैक्यूम हो गया है और नीतीश कुमार जी कमज़ोर हो रहे हैं, तो क्या वो उसके लिए तैयारी कर रहे हैं हिंदू जागरण के बहाने?
हम्म। हम्म।
ये भी कर रहे हो तो भी आपको आपत्ति नहीं होनी चाहिए, लेकिन इससे कोई बहुत बड़ा बदलाव हो जाएगा ऐसा नहीं है। वो अपनी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उसको मुझे लगता नहीं है कि उनको बहुत सवाल खड़े करके उनकी यात्रा को कर, देखना चाहिए। बस इतना ध्यान रखें कि कोई बहुत बड़ी घटना दुर्घटना ना हो।
ठीक है, फोकस तो समीर जी उन इलाकों पर है ना, वो वो इलाका सीमांचल का जहां बीजेपी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है। ये जब यात्रा निकाल रहे हैं हिंदुओं को एकजुट करने की, इससे वहां कुछ बदल सकता है?
देखिए, सीमांचल का <clears throat> सीमांचल का जो एरिया है वहाँ पे मुस्लिम डोमिनेटर बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर नेपाल से लगा हुआ क्षेत्र है और भारतीय जनता पार्टी का वहाँ प्रदर्शन कभी भी नहीं अच्छा रहा था। तो क्या गिरिराज सिंह वहाँ पर पदयात्रा करेंगे तो वहाँ भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन अच्छा हो जाएगा? ये तो संगठन का काम है ना कि वहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी कमजोर है वहाँ संगठन काम करता है और राष्ट्रीय सेवक संघ ऑलरेडी वहाँ पर जमीन स्तर पर काम कर रहा है। गिरिराज सिंह तो मोदी सरकार में मंत्री है और ये कोई पार्टी का कार्यक्रम भी नहीं है कि पार्टी ने उन्हें जिम्मेदारी दी हो तो पार्टी का कार्यक्रम कर रहे हैं। राज्य सरकार इससे सहमत नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी जनता दल यूनाइटेड इससे इत्तेफाक नहीं रख रही है, भारतीय जनता पार्टी खुलकर इस यात्रा का समर्थन नहीं कर रही है। तो मुझे लग रहा है कि अचानक जब ये लगातार बयान <clears throat> गिरिराज सिंह देते रहते थे, ट्वीट पर Twitter पर एक्टिव रहते थे, बयान देते रहते थे, अब उन्हें लग रहा होगा कि अब Twitter से और बयानों से बाहर निकलना है मुझे, अब मुझे पदयात्रा करके एक बड़ा नेता बनना है, हिंदू हृदय सम्राट बनना है बिहार में, क्योंकि बिहार में <clears throat> अगले साल 2025 में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। भारतीय जनता पार्टी का कोई लोकप्रिय चेहरा वहाँ ऐसा है नहीं कि जो लोगों के बीच हिंदू हृदय सम्राट के रूप में अपनी छवि बना सके या वहाँ की जनता को संगठित कर सके जिस तरीके से वो लेके चल रहे हैं।
हम्म।
मुझे लग रहा है कि इस यात्रा का उद्देश्य उनका व्यक्तिगत था। अब आप केंद्र में मंत्री, अगर आप यात्रा करोगे तो केंद्र में जो आपके पास जिम्मेदारी विभाग की, वह काम कौन देखेगा? या तो आप कह दीजिए प्रधानमंत्री मोदी से कि मुझे केंद्रीय मंत्रिमंडल जिम्मेदारी से मुक्त कीजिए, मैं 2025 तक हिंदुओं को संगठित करना चाहता हूं, बिहार में सरकार लेकर आऊंगा, उसके बाद मैं कैबिनेट में शामिल होऊंगा। तो मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से वो कर रहे हैं उसे किसी का खुलकर समर्थन भी नहीं है।
हाँ।
तो अब यह देखना होगा कि पार्टी का रुख क्या होता है। क्या यही पदयात्रा जो उन्होंने कुछ दिनों के लिए शुरू करी है उसके बाद वो वापस शांत हो जाते हैं या कोई नई पदयात्रा नए नाम से नए रूप में लेकर निकलते हैं, क्योंकि गिरिराज सिंह मानने वाले तो है नहीं, चार दिन शांत बैठेंगे फिर नए रूप से आएंगे।
ठीक,
तो अब ये देखना होगा। और इस उनकी जो पदयात्रा है इससे कोई उनका सहयोगी दल जनता दल के बहुत खुश नहीं हो रहा होगा, अंदर ही अंदर वो असर हो रहा होगा, क्योंकि जनता दल का भी जो एक बड़ा वोट बैंक जुड़ा हुआ है उन्हें भी इस बात की दिक्कत होगी कि अगर ये इस तरीके से यात्रा करेंगे तो जनता दल यूनाइटेड को भी इस तकलीफ होने वाली है। तो
अभी तो अकेले कर रहे हैं, अभी तो किसी पार्टी का कोई
बिल्कुल।
नहीं नहीं, लेकिन भारत में एक पंक्ति, भारत में हिंदुओं के नाम पर क्या कोई कार्यक्रम करने पर विपक्षी दल या कोई खुल के समर्थन में आता है?
समर्थन इनको है नहीं।
वो तो आता नहीं है कभी। वो तो वो तो सेकुलरिज्म चीजें हो जाती है।
पार्टी तो आए।
तो इसीलिए जो सिचुएशन है वो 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 दूसरे प्रकार की है। लेकिन जनता दल यू में भी ऐसा नहीं है कि इसका समर्थन नहीं है, बहुत सारे लोगों का समर्थन है। हालांकि ये ज़्यादा तैयारी और ज़्यादा लोगों से मिलजुल के एक फॉलोअप एक्शन के साथ कि यात्रा के बाद आए, हाँ खुलकर नहीं आते हैं।
ठीक है, खुलकर नहीं है, खुलकर समर्थन नहीं आ रहा है इस पर।
हमारे देश में तो हमारे देश में तो खुलकर जो है बहराइच की यात्रा वहां से क्यों निकल गई इसके लिए बोला जाता है।